नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एजुकेशन जोब लाइन पर और दोस्तों यह हमारे 11 नमबर का मोडल पेपर हैं इससे पहले के 10 मोडल पेपरों के लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और दोस्तों आज हम आपके लिए फिर से राष्ता पुलिस भर्दी परिक्षा 2018 में 90% की उस्टन हमारे द्वर अपदाय के मोडल पेपरों में से आये थे चाहिए पाट A हो B हो या C हो इसलिए यहाँ पर प्रते एक परसंद महत्वपूर्ण है और सभी पस्नों को आपको ज्यान से देखना है इसके अलावा दोस्तों हम यहा आपके सेनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साथ में गंटिक अगर को भी दबा दीजे ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सभी समय पर मिल सके और हम जल्दी महत वरेजिनिंग के लिए भी मोडल पेपर लेकर आएंगे तो चलो दोस्ता हम शुरू करते हैं पर राइट आंशर होगा सरस्वति नदी को परसंद नमबर दो है कि रास्तान के उस राज्ये का नाम बताईए जिसमें अंग्रेजी सासन के पूर्व ही 1685 इस्वी में वास्तविक लोकतंतर की इस्थापना अमर साही रेक द्वारा ही कर दी गई थी जो देश आजादी तक वि परसिद्ध दूर्ग मंदिर किस जिले में इस्तित है तो यहाँ पर राइट आंशर होगा शिरोही जिले में परसंद नमबर चार कि जैसलमेर धोलपूर से कितने गुना बढ़ा है दोस्तों आप से पूछा गया है कि जैसलमेर धोलपूर से कितने गुना बढ़ा है तो रा पॉइंट 66 गुना परसन नमबर पांच कि राजस्थान में कुल वर्षा का कितना परतिशत भाग पस्चिमी मानसून से प्राप्त होता है आप से पूछा गया है कि राजस्थान में कुल वर्षा का कितना परतिशत भाग पस्चिमी मानसून से प्राप्त होता है तो राइट राजस्थान का वह सासक जिसने तेरे अलग अलग जातियों की लड़कियों से विवाग किया था वह कुन था तो यहां राइट आंस्वर होगा और दो बाग सिंग परताफगट जागिदार परसन नमबर साथ परसन नमबर साथ है कि सवाई राम सिंग के काल में जैपूर का परसिद्ध संग्राले बना इसका नामकरण परिंसेज अलबर्ड के नाम पर 1878 में किया गया इस इमारत का डिजाइनर कौन था तो यहां पर राइट आंस्वर होगा और श्वीडन जैकब परसन नमबर आट कि निमन लिखित में से कोंसा गरंथ जस्वंध सिंग्धवार रचित गरंथ नहीं है तो यहां पर आपका राइट आंस्वर होगा और श्वीडन जोड़ा गया था तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा और श्वीडन नमबर एक दोसो तहतर से दोसो तहतर ओ परसन नमबर दस जोड़ा और सूची एक को सूची दो से सुमेलित किजिए तथा नीचे दिए गए कूट का परियोग करके तो सही उत्तर चुनिए तो यहां पर आपका पर चीन वलित ये आपके होगा उत्री अमेरिका का दक्षणी पूर्वी टट फिर है जुआला मुखी तो ये होते हैं आपके परसांत पेटी और ये भ्रंश खंड आपके उत्री अमेरिका का दक्षणी पस्चिमी टट इस परकार ये आपके कूट का मिलान हो जाएगा अग चलते हम परसंद नंबर 11 पर कि रास्तान की जलवायू के संबंद में निमल लिखित में से कौण सा या कौण से कथन सकते हैं सही कूट का परियोग कर उत्तर चुनिए तो इन चारू कथनों में से जो कथन आपका सही है वह आपको बताना है तो यहाँ पर आपके एक दो और च्यार तिरनु कथन आपके सही है और कथन नंबर तीसरा आपके यहाँ पर गलत होगा अब चलते हम परसंद नंबर 12 पर परसंद नंबर 12 आपका कि सारुजिनिक छेत्र के विभिन वित्तिय संगठनों जैसे की RICO, RFC, वैर राज सिको, आधी द्वारा, आकलित और धोगिक संभावनाओं के आधार पर एस रेनी में रास्तान के कौन से जिले समलित किये गए हैं तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जोदपूर, पाली, अजमेर और अलवर परसंद नंबर 13 कांगड कांड आपसे पूछा गया है कि कांगड कांड किस परजा मंडल आंदोलन के दोरा अनगाण गठित हुआ था तो यहाँ पर राइट आंसर होगा बीका नेर परजा मंडल परसंद नंबर 14 गुबारा, नुश्रत, वे नागपली, गजक किसके नाम हैं आपसे पूछा गया है कि गुबारा, नुश्रत, नागपली, और गजक किसके नाम हैं तो यहाँ पर रा को दर्साया गया है जहां से राजस्थान का उत्तर दक्सिन वे पूरा उपस्चिम विस्तार ना पा जाता है ये इस्तितिया एक दो तीन वच्यार से अंकित की गई हैं नीचे दिगई करमावलियों के अनुसार सही अनुकरम चुनिये तो यहां पर राइट आंसर होगा उप् परसंद नंबर 16 नैशनल इंस्टिट ओफ फार्मा एजुकेशन एंड रिशर्ज नाइपर की इस्थापना की गई है तो दोस्तों आप से पूछा गया है यहां पे कि नैशनल इंस्टिट ओफ फार्मा एजुकेशन एंड रिशर्ज सेंटर की इस्थापना कहां पर की गई तो ये की गई है आपके जालावाड में परसंद नमबर 17 कार्टूनिस्ट सुधीर तेलंग का संबंद किस जिले से है आपसे पूछा गया है कि जेम्स टोड ने हिंदू ओलंपस किसे कहा है तो ये कहा है आपके माउंट आबू को परसंद नमबर 19 बांग सुनावे कू कू बहरा नाही करीम ये कतन किसका है तो ये कतन आपके रामचरण जी का है परसंद नमबर 20 बीस है आपके कि वेली किसन रुकमनी किस भासा का गरंथ है आपसे पूछा गया है कि वेली किसन रुकमनी री किस भा बासा का गरंथ है तो यह आपके ुत्तरी मारवाड भासा का गरंथ है पर सब्सक्षा है में कि यह का है है तो राइट आंशर होगा बारे पर समाजिक अंके शन का कारियर रास्तान चृम्हें के कि सामाजिक अंकेशन का कारिय राजस्थान के किस जिले से प्रारंब हुआ तो ये आपके भीलवाडा जिले से प्रारंब हुआ परसंद नमबर 23 गोटमा मिठाई के लिए राजस्थान का कौन सा जिला विख्यात है आप से पूछा गया है कि गोटमा मिठाई के लिए रजस्थान का कोन सा जिला विख्यात है तो वो आपके जैसलमेर जिला विख्यात है परसन नमबर 24 बारा जिले में घोडे की नाल की आकार की पहाड़ियां कहां पर इस्तित हैं आपसे पूछा गया है कि बारा जिले में घोडे की नाल की आकार की पहाड़ियां कहां पर इस्तित हैं तो ये आपके रामगड के निकट इस्तित हैं परसंद नमबर 25 राजस्थान के विभिन्द नगरोयों उनके प्राचीन प्रचलित नामों का कोनसा युगम ऐ सुमेलित है तो यहाँ पर कोई आंस्वर होगा जैसलमेर को थली नहीं कहा जाता है बाकी तीनों आपके राइट है परसंद नमबर 26 राजस्थान का वह भाग कोनसा है जिसमें अधिशेज जल की सरवार्दिक मातरा विद्दमान रहती है आपसे पूछा गया है कि राजस्थान का वह भाग कोनसा है जिसमें अधिशेज जल की सरवार्दिक मातरा विद्दमान रहती है तो वो आपके दक्षनी पूरवी भाग है परसंद नंबर 27 राजस्थान में प्रतम मिट्टी परिक्षन परियोग साला जोधपूर में भारत सरकार की सहाईता से कब इस्ठापित की गई तो ये आपके 1958 इस्वी में इस्ठापित की गई परसंद नमबर 28 राजस्थान में सीड मल्टी प्लिक्षन फोर्म की इस्थापना कहां की गई है आपसे पूछा है कि राजस्थान में सीड मल्टी प्लिक्षन फोर्म की इस्थापना कहां पर की गई है तो यहां राइट आंसर होगा रोजडी बीकानेर में परसंद नमबर 39, बलेक ग्राम किस फसल को कहते हैं, आपसे पूछा है कि बलेक ग्राम किस फसल को कहते हैं, तो ये आपको उड़त को कहते हैं, परसंद नमबर 30, चोभी, चोपडा, फिरनी, गउगाट, आदी का संबंद किस से हैं, तो ये आपका जोडा से हैं, इसके अलाव झाल